विकास गुप्ता को ऐसा लगता है कि अर्शी खान किसी के कहने पर, किसी के प्रवोक करने पर, लोगों के साथ मिल करके ग्रुप के साथ उसको तंग करती है। उसने मेरा नाम भी लिया कि अभी यहाँ पर मनु होता तो और इसको प्रवोक कर रहा होता, आग में घी डाल रहा होता, व्हाटएवर जो भी उसने कहा। आप लोगों से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, विकास गुप्ता के आने के बाद से आप लोगों ने कब देखा किसी भी लाइव में, क्लिप में, कहीं पर भी कि मैं अकेले में बैठ के विकास के लिए गलत बोल रहा हूं? मैं विकास को जानता नहीं, विकास को पहचानता नहीं, मैं कभी विकास से मिला नहीं, मेरा विकास से कोई भी लेना देना नहीं। लेकिन विकास गुप्ता को ऐसा लगता है कि मुझे उससे कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि उसको लगता है अर्शी को हम लोग सपोर्ट कर रहे होंगे। इजाज से वो लड़ लिया, उसको लगता है इजाज सपोर्ट कर रहा होगा, मुझसे वो लड़ लिया, मेरा उसने क्लियरली नाम ले लिया, जबकि मैं जब पानी में फेंक दिया था तब भी उसको उठा करके चला गया। अर्शी ने मुझे एक दो बार पहले भी प्रोवोक किया तो मैंने एक ही बात कही थी, क्या मैं इस आदमी को मारूंगा क्या? मैंने ऐसे जोर से कहा था, वो शायद उसके माइंड में रह गई होगी बात, बट मैंने विकास को ये भी कहा कि विकास तो ठीक था। सलमान सर ने भी इस बात में ये कहा कि हमें ऐसा लगा आप दोनों में से किसी एक को निकालना चाहते हो। भाई लास्ट इस दुनिया में कोई ऑप्शन होगा विकास गुप्ता जिससे मेरा कोई लेना देना होगा। आज वो अपनी फैमिली के बारे में बात कर रहा था, पहले उसने बोला 50,000 रुपये नहीं देता था, ये करता था, वो करता था, बाद में उस 50,000 रुपये वाली बात के लिए उसने पलट के बोल दिया कि भैया 50,000 रुपये तो मेरी मम्मी को नहीं देता था। फिर कभी कहता है देता था, फिर कभी कह रहा है मम्मी नहीं जाकर के जिम में और लोगों को सबको बता दिया है। तो दोस्तों मुझको भी अर्शी खान ने एक क्लिप सुनाई थी, एक ऑडियो सुनाई थी, जिस ऑडियो के अंदर बाकायदा उसकी मदर कह रही थी कि विकास मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा, विकास मुझसे बात नहीं कर रहा। वो उसकी मदर की आवाज़ थी नहीं थी, मैंने कभी किसी को कहा नहीं, मैंने विकास को भी ये बात नहीं कही। मगर मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ भाई ज़बरदस्ती मेरे से क्यों पंगे ले रहा है, मेरा तेरे से कोई लेना देना नहीं। इस प्लेनेट का वो आखिरी आदमी होगा जिसको मैं याद करता हूँ, विकास गुप्ता तुझको। तू है इस घर के अंदर तो मेरा मतलब नहीं, तू नहीं है तो मेरा मतलब नहीं। अब तुझे लगता है कि मेरे को तेरे से कोई लेना देना है तो वो तू जान, तेरा काम जाने। तू परेशान हो रहा है, तू तंग हो रहा है, लेकिन तू अभी भी किचन एरिया के अंदर अर्शी को सपोर्ट करके बोल रहा था कि 6 की जगह 12 हो गए तो फिर इसलिए घर गंदा हो रहा है, आप अर्शी को क्यों बोल रहे हो? भाई आप लोग दोनों जने क्या कर रहे हो ना, वो नेशनल चैनल पे एक्सपोज होने के बावजूद भी आपको BIGBOSS रख के बैठा है, भगवान जाने क्यों रख के बैठा है। पता चला कि 3 वीक तक आप लोगों का प्लान था, उसके बावजूद भी आप इस घर के अंदर आए हो। पानी में धक्का देने के बाद एक लड़की को आप वापस से उसके ऊपर पानी का एक मग डाल देते हो, फिर भी आप इस घर के अंदर बैठे हुए हो। भगवान जाने आपको BIGBOSS रख के क्यों बैठा है। और जब हम जैसे लोग कुछ बोलते हैं कि BIGBOSS क्यों रख के बैठा हुआ है, BIGBOSS गलत बोलता है। चलिए दोस्तों शुरू से शुरू करते हैं। 6 चैलेंजर्स घर के अंदर आने थे, 6 चैलेंजर्स में से एक मैं था और बाकी के विकास एंड ऑल, बाकी के जो भी लोग थे। विकास गुप्ता ने ये बोला मैं चैलेंजर नहीं हूं, मैं मास्टरमाइंड हूं। घर के अंदर आप लोगों ने देख लिया वो कितना बड़ा मास्टरमाइंड है, पिछले जितने भी सीजन्स के अंदर गया है, उसकी नानी का घर है। अक्टूबर नवंबर दिसंबर में हम लोग नानी के घर जाते हैं और विकास गुप्ता BIGBOSS हाउस के अंदर आता है। चलो ठीक है, तुम जानते हो क्रिएटिव्स को, मेकर्स को, तुम्हारी क्या दोस्ती है, तुम्हारी क्या नहीं, क्योंकि गेम नहीं है, गेम यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है, पर तुम इस घर के अंदर आते हो, तुम जाओ। चलिए शुरू से शुरू करते हैं। ये मास्टरमाइंड बन के आया, इसने फ्लोर पर आते ही ये बोला आ रहे होंगे वो लोग पीछे, मैं तो मेरा अलग आया हूं, मुझे पैसों की जरूरत है। पैसों की इस देश के अंदर किसको जरूरत नहीं भाई साहब, मैं जानना चाहता हूं। धीरू भाई अंबानी को भी जरूरत है, हमने सुना है हमसे ज्यादा वर्किंग आवर्स पे वो लोग काम करते हैं, तो पैसों की सबको जरूरत है। लेकिन फ्लोर पे आते ही आपने सबसे पहले एक सिंपैथी ली कि लॉकडाउन पीरियड के अंदर मुझे पैसों की बहुत जरूरत थी। फिर आपके पीछे अर्शी पड़ जाती है, आपने कहा था 3 वीक तक मुझसे लड़ता रहना, वो आपसे लड़ती रहती है और आप उसकी लड़ाई को बहुत बड़ा एजेंडा बना करके लोगों को दिखाते हो, जबकि आप दोनों की लड़ाई के अंदर बिल्कुल सेंस नहीं होता है।
जब आपने चाहा तो स्टैंड लिया, स्टैंड लेते ही आपने उसको एक पुश भी किया और पुश के लिए मैंने मना कर दिया कि नहीं किया आपने पुश, जबकि आपने किया था, पर हमने उस समय आपको सपोर्ट किया कि आप बेचारे परेशान हो गए। उसके बाद में आपने पानी के अंदर उसको धक्का दे दिया, तब भी आपको BIGBOSS ने डिसीजन लिया, हम लोग आपको कुछ नहीं बोले, पीछे से भी गाली नहीं बोले आपको। आपका गुब्बारा फोड़ते समय भी मैं ये बोला कि विकास ना मैं तुझे बाहर से जानता हूँ ना अंदर से जानता हूँ, इस घर में तू रह रहा है नहीं रह रहा मुझे फर्क नहीं पड़ता उस चीज़ से, तेरे दिमाग से निकाल दे, मुझे तुझसे कोई पंगा नहीं है, मगर तू पब्लिक की सिंपैथी लेने के लिए अगर मेरा नाम भी यूज कर रहा है ना तो तू बहुत बड़ा बेवकूफ़ है। चलिए, सबसे पहले घर के अंदर आता है BIGBOSS, इसको एक सीक्रेट टास्क दे देते हैं कि 3 शर्तें पूरी करने पे 2 जोकर कार्ड दिए जाएंगे। क्यों दिए जाएंगे? बाकी के सारे चैलेंजर्स क्या ऐसी हवा में आ गए क्या? इसके साथ कोई एक्स्ट्रा प्रिविलेज करना था क्या? और करने को क्या बोला इसको? चुपचाप से कुछ कर दे, लोगों को नींद से उठा दे, जिसमें ये कहला है अरे एक बार उठ जाना, एक बार उठ जाना, ऐसे कर करके लोगों को नींद से उठा रहा है। वो उठाना उठाना कहलाता है क्या? उठाना वो होता है जिसके अंदर जिद करके उठाता लोगों को। चलो ठीक है, आपने ये भी बात मान ली। रुबीना और अभिनव का झगड़ा करवाया इसने, बाय the way. घर का राशन खत्म करना कोई झगड़ा होता है जिसमें इसने क्या किया, पेट के अंदर ही अपने खीरे डाल दी, दूध फाड़ दिए, एप्पल खीरे बना रहा है, पाइयां बना रहा है, वहीं बैठ के खा रहा है। ये क्या किसी mastermind का काम होता है कि किचन का सामान ला करके 2 पपीते काट करके लोगों कह रहा है आप खा लीजिए, आप खा लीजिए, आप खा लीजिए, आप खा लीजिए। ये टास्क करने का तरीका होता है। लेकिन आपने इसको कंसिडर किया टास्क के अंदर और 2 की जगह पे आपने बोल दिया एक ले लो आप कार्ड, एक कार्ड इसको दे दिया। चलिए ठीक है, आपने इसको एक जोकर कार्ड दे दिया, वक्त आने पे इस जोकर कार्ड कोई काम में भी लेता, हमें कोई दिक्कत नहीं थी, आपने दे दिया, दे दिया। और भी लोगों को सीक्रेट काम मिलते रहते हैं, आपने इसको बाहर से ही दे दिया, दे दिया। चलिए, इसको स्टेज के ऊपर सबसे ज्यादा आपने वैल्यू दी। ये आ रहा है, आकर के कह रहा है मैं मेरे छात आए, बाकी के चैलेंजर्स क्यों आए इसके साथ में? हम क्रिएटिव टीम की तरफ से आए थे, हम salman khan सर का शो करने के लिए आए थे, हम BIGBOSS करने के लिए आए थे, नहीं कि विकास गुप्ता का कोई शो करने के लिए आए थे, है ना। अपने शो के लिए 2 बार बोल चुका मुझको भी सामने से, लेकिन हम लोगों ने मैंने एंटरटेन नहीं किया इसको। और मेरे को क्या ये काम खाता होगा या किसी का खाता होगा, तेल लगाए लोग जो काम मांगते होंगे वो, मैंने कभी जिंदगी में काम मांगा नहीं और मैंने कभी क्लेम किया नहीं कि विकास किसी का काम खाता है, ठीक है। अर्शी ने एक आध बार फोन करके बोला था कि विकास काम खा जाता है, मैंने कहा चल छोड़ना यार, तेरी किस्मत में होगा तुझे मिलेगा, खाता है तो खाता है, तेल लगाए। बहुत लोग एक दूसरे से प्रॉब्लम रखते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता उस बात से, ऐसा बोल के मैंने उसको कंसोल भी किया था। लेकिन तुम लोग है ना, सुने बिना समझे बिना मानते नहीं हो। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। उसके बाद में घर के अंदर आए, घर के अंदर एक टास्क आया जिसके अंदर BIGBOSS ने हमको सबको कुछ कुछ चीजें दी, घोड़ा, गधा, हाथी, कुत्ता, भालू, सांप। उसके अंदर सारे घर वालों ने, 6 घर वालों ने पहली बार ये बोला कि हम सबके बीच में यूनानिमसली एक डिसीजन निकला है कि घोड़ा, लंबी रेस का घोड़ा Manu punjabi है। सारे घर वालों ने मुझे दे दिया, ठीक है चल। अब सलमान सर आते हैं फ्लोर के ऊपर और क्रिएटिव्स उनको कुछ बोलते हैं और सलमान सर आते ही कहते हैं घोड़ा मन्नू, वेरी गुड, मन्नू बहुत पॉपुलर हो रहे हो। उसके बाद में बोलते हैं हाँ भाई, दूसरा सांप किसको, ओहो सांप विकास गुप्ता को, mastermind को। सांप बहुत वफादार होते हैं, नहीं सॉरी, सांप बहुत अच्छे होते हैं, सांप सभी काटने वाले नहीं होते हैं। भैया मैं जानना चाहता हूं सांपों का कौन सा एग्जाम्पल आप लोगों को पता है जहां पर सांप काटने वाले नहीं होते हैं? सांप सिर्फ काटने वाले ही होते हैं, दर्द पहुंचाने वाले, तकलीफ पहुंचाने वाले ही होते हैं। सांप काटने वाले नहीं होते हैं, सांप तकलीफ नहीं पहुंचाते हैं। सांप को जब तक कोई छेड़ता नहीं है तब तक सांप उसको छेड़ता नहीं है। किसी के 10 बाई 10 के रूम के अंदर सांप उसके साथ छोड़ दूं मैं जंगली जो काट सकता हो, और उसके साथ में सो के दिखाओ और मैं कह दूंगा भैया पैर मत रखना नहीं काटेगा, कोई रह सकता है उसके साथ में? कोई नहीं रह सकता। लेकिन फ्लोर पर से खड़े होकर के salman khan ने salman khan sir ने सांप को जस्टिफाई किया कि सांप कैसे अच्छे होते हैं, और बोलते हैं मेरे फॉर्म के ऊपर घोड़े हैं, नहीं घोड़ों को कई बार सांप काटता है तो घोड़े मर जाते हैं, मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि मुझे टाइम पर खाएगा तो मैं मर जाऊंगा, है ना। सांप की विशेषताओं के बारे में बताया गया उस दिन। वेरी गुड, क्योंकि सांप मिल गया था विकास गुप्ता को। आपको क्या चाहिए था? सांप मुझको मिले, कैसे मिलता जब मैंने घर के अंदर कोई पीठ पीछे बात नहीं की, किसी का गलत नहीं किया। जमाने भर की अली को कहा गया कि तू बाहर से न्यूज लेकर के आया, अली गलत। Rahul vaidya तुझे एडवांटेज है, तू बाहर से आया। Nikki tamboli बाहर से आई है, उसको एडवांटेज। इन तीनों को लेकर कौन आया? आप लोग लेकर के आए। चलिए छोड़िए, इस बात में भी नहीं पड़ता है। बाहर की सारी न्यूज़ेस दे कौन रहा है? आपका विकास गुप्ता दे रहा है। अभिनव शुक्ला का झगड़ा विकास गुप्ता ने करवाया कि भैया तेरी बीवी और तेरे बारे में कविता जी ने ट्वीट कर दिया है, ये बात उसने बताई। Rahul vaidya को ये जो गले में होता है पहनने वाला, जो भी उसकी गर्लफ्रेंड ने या मदर ने जो दिया होगा चुन्नी, वो उसको उसने दी। बाहर की बातें घर में अंदर वो करता है। इतना बड़ा बवाल हुआ, वीकेंड का वार पे एपिसोड हुआ कविता जी का, उसके बावजूद भी चुगलीखोर आदमी को चुगलीखोर नहीं कहा गया कि ये चुगलियां कर रहा है। eijaz khan का इतना बड़ा पर्सनल मैटर घर के अंदर आया, उसके ऊपर बहुत जोर जोर से बवाल हुआ, तब भी इस आदमी को कुछ नहीं कहा गया कि भैया क्यों हुआ है बवाल। वीकेंड का वार पे उस बारे में डिस्कस भी नहीं हुआ। चलिए कोई बात नहीं, आपका इसकी नानी का घर है, छुट्टी पे अक्टूबर नवंबर दिसंबर में हम लोग जाया करते थे नानी के घर, ये BIGBOSS के घर आता है और चौड़ा होकर के बोलता है मास्टरमाइंड हूँ। सिंगल इसका मास्टरमाइंड वाला काम बताओ, घर के अंदर कप्तान बना है, सारे लोग मिलकर के बोल रहे हैं इस जैसा बेकार कैप्टन आज तक नहीं बना होगा, सिर्फ सो रहा है सो रहा है सो रहा है, दर्द है, तकलीफ है, परेशानी है, कुछ भी है, हम शो छोड़ के आ गए, दर्द और तकलीफ थी तो। साहब आप क्या कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं बताइए? सिर्फ लड़वा रहे हैं लोगों को। इसके बाद में जिस लड़की को पानी के अंदर फेंक दिया जाता है, सीजन 13 के अंदर इतने बड़े बड़े पंगे हुए थे, और सीजन 10 के अंदर हमको सलमान सर ने कहा था लोनावला जेल में जाना पड़ेगा अगर लोगों को पुश करोगे तो। मैंने रोहन को जब पुश कर दिया था और हमको गुस्सा आ रहा था, हम अग्रेशन दिखा रहे थे, तो हमें ये धमकी दी गई थी। वहीं पर एक पूरा वीकेंड का वार शूट होता है जहां पर यह कहा जाता है कि अर्शी को इतना कहा, अर्शी ने इतना कहा, इतना पीछे पड़ी, इतना बोला, इतना प्रवोक किया, इतना इंस्टिगेट किया कि इस कारण से विकास को ये कदम लेना पड़ा। वहां पर रुबीना जी भी बिना समझे पूरी भावनाओं में बह गई और कहने लगी हाँ सर गलत हुआ, उसने मुझसे भी कहा था, मैं खुद कह रहा हूं विकास ने गलत किया था। लेकिन जब वो खुद कह रहा है कि हमारी 3 वीक की प्लानिंग थी, तो जब आप एक समझदार इंसान के साथ प्लान करते हो तो वो एग्जीक्यूट होता है, लेकिन कभी किसी बेलगाम के साथ अगर करते हो तो वो ब्लास्ट होता है। अर्शी ने ब्लास्ट कर दिया, आपके पीछे पड़ गई, आपको तंग कर दिया, आपने उसको बाकायदा पुश किया। तब क्यों नहीं पहना हुआ था माइक अर्शी खान ने, मैं जानना चाहता हूं। सारे घर के अंदर लोग माइक पहन के घूमते हैं, वो पूल के किनारे जाकर के बिना माइक के क्यों खड़ी हुई? कहती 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 वहां पहुंच गई। आप सुबह से राहुल महाजन को कह चुके थे और लोगों को कह रहे थे कि मैं इसको पूल के अंदर धक्का दूंगा, और वो लड़की पूल के पास जाके खड़ी हो गई और आपने उसको पूल के अंदर धक्का दे दिया, फिर आप घर के अंदर वापस आ गए। अच्छा, एक और बात जानना चाहता हूं मैं, धक्का देने के बाद, निष्कासित करने के बाद में घर के अंदर वापस कैसे आ गए? ये यानी अब ये अलाउ हो गया, अब ये वैलिड हो गया कि कोई भी किसी को जस्टिफिकेशन, सच्चा इंसान, भोला इंसान, सीधा इंसान अगर सच की वजह से किसी को धक्का दे दे तो वो पुश अलाउ है। यानी BIGBOSS के अंदर अगर कोई आदमी गलत नहीं है, यानी मुझे पता चला कि मेरे को eijaz khan या फिर XYZ किसी ने भी किसी जगह पे बैठ के गाली दी तो मैं जाके उसको अगर घूंसा मार देता हूं, पुश कर देता हूं, तो वो अलाउ है, क्योंकि नियम और कंडीशन के हिसाब से विकास तो बेचारा परेशान है, उसको तो पैसों की जरूरत है और सच्चा भी है। तो सच्चे नेक ईमानदार आदमी अगर किसी को धक्का देते हैं तो भैया मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं अब BIGBOSS के घर के अंदर वो वैलिड हो गया। चलिए छोड़िए, उसके बाद में अब विकास अंदर आता है, अंदर आने के बाद में भी उसका जोकर कार्ड आज तक चालू है। तो जोकर कार्ड काहे के लिए चालू है? आरबीआई की करेंसी है क्या जोकर कार्ड? कि एक इविक्टेड आदमी जो खेल से निकाल दिया गया वो वापस अंदर आया और उसका कार्ड अभी तक चालू है। भैया मेरे को ये बात समझ में नहीं आ रही कि इतनी क्या महानताएं हो रही है। इसके आगे बढ़ते हैं। जब अर्शी खान कहीं कोने में बैठ करके बोलती है अगर BIGBOSS ने मुझे अकेले में भेजा तो फिर मैं गेम फ्लिप कर दूंगी, BIGBOSS ने मुझे अगर भेजा टास्क में, कैप्टनशिप वाले में, बलून वाले में, तो मैं गेम फ्लिप कर दूंगी। और Rahul vaidya और विकास गुप्ता का पहले से तय था कि वो एंड तक जाने वाले हैं, क्योंकि एक दूसरे को कमिटमेंट कर चुके थे। विकास एंड तक पहुंचता है, BIGBOSS अर्शी खान को ही भेजते हैं और अर्शी खान ऊपर जाती है और जाकर के वो फ्लिप कर देती है। और फ्लिप होते ही हिसाब होता क्या है, विकास घर का कैप्टन बन जाता है। क्यों सर, आप तो हर बात का उल्टा कर देते हो, इस बात का भी उल्टा कर देते, क्या जरूरत थी आपको विकास को ही कैप्टन बनाने की? आप कह देते कि नहीं अर्शी नहीं जाएगी, बहुत सारे लोग बाकी थे, राखी चलो चली गई थी, किसी और को भेज देते तो वो जाकर के और Rahul vaidya को कप्तान बना देती, क्योंकि Rahul vaidya का बनना था, उसने सबसे ज्यादा मेहनत की थी। लेकिन साहब आप इस बारे में क्यों बात करेंगे और लोग भी क्यों करना चाहेंगे इस बारे में बात? भाई पार्शियलिटी की एक तरफा क्लियरली हद होती हुई दिख रही है कि आप इस इंसान को कुछ एक्स्ट्रा सपोर्ट करना चाह रहे हो। और आज इसने एक और इंसान की इज्जत बाहर निकाली, अर्शी के मुंह से निकला तेरी मां संस्कारी है, संस्कार देती है, ज्ञान देती है, वो तुम दोनों के बीच की बात है। तेल उसको मिला, उसके बाद तूने उसका तेल का सामान फेंक दिया, तूने कल उसमें पानी भी डाल दिया, वो तुम टॉम एंड जेरी आपस में क्या कर रहे हो वो तुम लोग जानो। उसके बाद में ये फेंकने के बाद में तूने उस बात को बड़ा किया, बड़ा करके तू रोया, रो करके बाहर गया, माइक हटा के तूने अपनी पूरी बात बोली और बाद में माइक पर तूने एक और लड़के की इज्जत को बाहर बाजार में निकाला और तूने ये कहा कि सब लोग ऐसा करते हैं। मुझे नहीं पता आपका किसके साथ विकास जी क्या रिश्ता रह चुका है क्या नहीं रह चुका है, लेकिन आप लोगों को जबरदस्ती पीछे पड़ने वालों में से मुझे दिख रहा है कि मेरा आपसे कोई लेना देना नहीं, ना मैंने आपसे कभी काम मांगा, ना मेरा आपने कोई काम खाया, ना मेरा आपसे कोई लेना देना। और अगर तुझ जैसे आदमी से मुझे काम मिल रहा होगा ना, मैं सामने से बोल रहा हूं, मैं मना कर दूंगा। मेरे पास इतना तो है, अपनी विल है कि दुनिया की कोई भी ताकत मेरे सामने अगर आ रही होगी ना बॉस, मैं फालतू में झुकूंगा नहीं, ठीक है ना। और वही आदमी जिसको इतना पेन इतना दर्द होता है, नेक्स्ट डे वो हाथों हाथ गाने गाता गाता मस्तियां कर रहा होता है सड़कों के ऊपर BIGBOSS के हाउस के अंदर। तो आप लोग प्लीज अपना खुद दिमाग लगा लीजिएगा कि इतनी सारी पार्शियलिटी, इतनी सारी एक तरफा चीजें कि आपको तकलीफ हो रही है, तंग हो रहे हो। पुश पुश ही कहलाता है, किसी को पानी में धक्का देने के बाद वो लड़की बेवकूफ है जो शो को कंटिन्यू कर रही है, और आप बहुत समझदार होंगे दुनिया के लिए, मेरी नजर में ऐसा कोई समझदार नहीं है कि उसके साथ कंटिन्यूटी में पार्शलिटीज होती जा रही है और उन सबको नजरअंदाज किया जा रहा है। मैं नहीं कर सकता नजरअंदाज। ऐसा करने से साथ में जो प्लेयर्स होते हैं उनका मनोबल टूटता है, और टूट रहा है घर के अंदर बाकी के प्लेयर्स का मनोबल, लेकिन वो आपको बोल नहीं पाते हैं कि उनका क्यों मनोबल टूट रहा है। आपने किसके साथ क्या किया, आपका बिहेवियर अपनी मदर, फैमिली, पेरेंट्स, दोस्त, किसी के साथ अच्छा है बुरा है, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। मदर्स हमेशा अच्छी होती हैं, अगर आपने कोई गलती भी की होगी तो आपको माफ कर देंगी, लेकिन नेशनल चैनल पर आकर के आप उन बातों को ज्यादा निकाल रहे हो अर्शी खान के बजाय। आपने कहा था तेरे अब्बू तुझे देख लेंगे, उसने कहा था तेरी अम्मा तुझे देख लेगी। इसके अलावा हमारे सामने तो उसने कुछ भी नहीं बोला। पीछे से अकेले में एक दूसरे के लिए बोलते रहते हो आपको नहीं पता है कहां तक गिर सकता है, वो बोलता है आपको नहीं पता है कहां तक गिर सकती है। वो तुम दोनों का ऐसा क्या पता है भाई एक दूसरे के बारे में? एक सीजन ही तो किया ना, मैं तो नहीं जानता मेरे को कंटेस्टेंट्स के बारे में इतना ज्यादा, मुझे तो नहीं पता जिनके साथ मैं सीजन करके आया। 100 दिन ही तो बिताए तुमने, 100 दिन मैंने मनवीर के साथ बिताया, मोना के साथ बिताया, रोहन के साथ बिताया, करण के साथ बिताया, और बहुत सारे Rahul vaidya, राहुल देव और सब लोगों के साथ बिताया। मैं तो नहीं जानता उनके बारे में इतने अंदर की बातें। क्यों जानते हो आप लोग दोनों एक दूसरे के बारे में इतना अंदर अंदर तक, और क्यों तो एक दूसरे को थ्रेटन, मतलब छुप छुप के लोगों को बोल रहे होते हो कि ये इतना जानता है, वो उतना जानता है। कितना जानता है भाई, कितना जानता है कोई किसी को? खैर दोस्तों, इसके बाद हम लोगों ने देखा कि राखी को थोड़ी सी परेशानी हो रही थी और राखी ने एक कॉमेडी वाला सीन भी किया था, MBBS doctor वाला, वो भी आप लोगों ने देखा होगा कि किस तरह वो MBBS doctor के बारे में बातें कर रही थी, वो चीज़ आपको स्पेशली दिखी होगी। और क्या था इसके अलावा, that's it. ये था दोस्तों मेरे अकॉर्डिंगली आज का रिव्यू। Rahul vaidya थोड़ी सी दोस्तियां ज़्यादा कर रहे हैं, इस वजह से वो थोड़े से परेशान हैं, उनको पंगे पड़ रहे हैं। अब देखते हैं दोस्तों आगे घर के अंदर क्या होता है, किस तरह का होता है। एक और चीज़ भी विकास ने कही थी, अगर आपने देखा हो तो, कि 50,000 रुपये नहीं दूंगा मैं मेरी माँ को, मैं इतना कमाता हूँ, चैरिटी करता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ। सारे घर वालों ने मिलकर जब बोला तो पलट करके उसने बोल दिया कि नहीं नहीं मैं तो नहीं देता हूँ। फिर अर्शी को बुलाने को कहा तो Rahul vaidya ने पता नहीं क्यों रोक दिया, वरना अर्शी को बुलाना चाहिए था और आमने सामने आज इनका सब कुछ क्लियर करवा देना चाहिए था, because it's a high time, इन दोनों को क्लियर करना ही चाहिए। कुल मिलाकर के आप देख ही रहे हो चैलेंजर्स किस तरीके से जा रहे हैं। विकास ऑलरेडी कह रहा है मुझे क्विट करना है, मुझे शो से जाना है। अर्शी कुछ भी बोलती है, कुछ भी बड़बड़ाती है, उल्टा सीधा करती है। राखी की भी कोई खास अलायंसेज और दोस्तियां बन नहीं रही हैं, वो उसका भी दिमाग आगे पीछे हो ही जाता है। कश्मीर घर से बाहर जा चुकी हैं किसी रीजन से, मतलब नॉमिनेशंस में कम वोट्स मिलने की वजह से। और उसके बाद में सोनाली जी भी आपको पता है इतना ज़्यादा कोई करंट या स्पार्क अभी तक तो डाल नहीं पा रही है। आगे देखते हैं दोस्तों क्या होता है। अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। कोई बात अगर गलत लगी हो तो उसके लिए सॉरी, और मुझे किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है यार। I am very happy with my life यार। Guys, I have a lot of support from you, I have a good family, I have a good friends, good environment, and even though I am not like इतना भूखा प्यासा, उतना ही मुझे वो थ्रस्ट है भी नहीं कि मैं लोगों के सामने रोऊं, गिड़गिड़ाऊं, परेशान हूँ। है हमारी ज़िंदगी के अंदर सब कुछ, सुकून भी है साथ में, हम बड़े खुश हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर। And mister Vikas, once again I am telling you, आप मेरे लिए हो ही नहीं इस प्लेनेट के ऊपर, ठीक है? और शायद मैं भी आपके लिए नहीं होना चाहिए। जय हिंद, टेक केयर गाइस। अपनी मम्मी को बोलना मैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। मैं manu punjabi.